नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारे कलवे और आप देख रहे हैं बात सच है वक्त पांच अपरेल दो अजार बारा जगे सियाचीन का ग्यारी सेक्टर जब आस्मान में सूरज धूप बिखेर रहा था और सियाचीन की बरप चांदी की तरह चमक रही थी तब बरप का एक ऐसा विशाल तुफान पैदा हुआ की चारोतर बरप का गुबार फैल गया इस बरपीरे तुफान में 140 पाकिस्तानी सैनिक दफ़न हो गई इस घटना के लिए खुरापाती पाकिस्तान ने भारत को दोसी फैराया था इसी भी जिस सिक्रेट विपन का नाम दुणिया में सामने आया उसका नाम था काली यानी केलो एंपियर लिनियर इंजेक्टर पाकिस्तान ने आरोप लगाया था की भारत ने अपने इस सिक्रेट विपन का इस्तमाल करके बरप का तुफान पैदा किया है जिसकी वज़े से उसके सैनिकों की जान गई है बताया जाता है कि इसे भारत ने वाइट वाउस का नाम दिया था अब आठ साल बाद काली का नेतर फिर से खुलने जा रहा है खबर है कि भारत ने चीन के खिलाप इसका इस्तेबाल करनी की जाज़त डे दी है जंग के मैदान में अचूक समझे जाने वाला या दुनिया का सबसे विद्वनसक हतियार है जो पंडूबी से लेकर मिसाइल यूदपोत और फाइटर प्लैन को बिना किसी गोलाबार उदकरने इस्तनाबूद कर देता है इससे पहले की चीन और पाकिस्तान की बढ़ती धड़कुड़ो का विसलेशन करे पहले ये जान लेते हैं की काली क्यों इतना खथरनाक वेपन है जिससे पाकिस्तान धरनाता है और चाइना की टांगे का अपने लगती है दरसल काली को सबसे पहले भाबा एटोमिक रिसर्च सेंटर यानि बर्कने की इस्टुमेट के तोर पर बनाया था ताकि ये अपने सैटेलाइट को सुरक्सा परदान कर सके उन पर पढ़ने वाले इलेक्टरनिक वेब से सुरक्सा दे सके अब तक काली के कई वेरियंट बन चुके हैं काली 1040 गीगाबाइट की एनर्जी उत्पन करता है यानि आदे से ज़्यादा पाकिस्तान को इससे कम बिजली कियाव सकता पढ़ती है ऐसे में ये बात आसानी से समझ सकते हैं कि ये वेपन कितना खतरनाक है ये वेपन सत्रू के फैटर प्लैन से लेकर पंडू भी युदपोत तक को लेजर बीम से एक जटके में तबा़ कर सकता है इस लेजर बीम में सेकड़ नैनो सेकिंड के लिए ये विजली उत्पन होती है इस सत्रू के अतियारों के इलेक्टोनिक सिस्टम को तबा़ कर दिया जाता है भारत ने 1987 में काली 80 फिर 100 का निर्मान किया था अब कहा जा रहे कि भारत ने काली 5000 और काली 10000 भी बना लिया है बताया जाता है कि ये अंत्रिक्ष में घूमते दुस्मन के सेटराइट को भी एकिंडो में भसम कर सकता है यानि ये भारत का वो सबसे खुपिया और सक्तिसाली हतियार है जो एक ब्रहमास्तर के रूप में भारत को अजे बनाता है अब ये हतियार LAC पर भेजा जा रहा है जो चीन के फैटर प्लेन और उसके टैंक तोप को अपना गरास बनाने वाला है जिन हतियारों को चीन भारत से मुकाबले के लिए लेकर आया है अब वे काली की बेट चड़ने जा रहे हैं भारत दोरा काली को मैदान में लाने की भनाक केवल चीन को ही नई पाकिस्तान को भी लग चुकी है काली के सामने दुनिया के सभी अतियार बे असार है खास बात यह है कि भारत ने इसके आकार को छोटा करके फाइटर प्लैन और विमानवाग पोथ परतैनाती के काबिल बना दिया है इसका मतलब यह है कि भारत के फाइटर प्लैन बिना कोई मिसाइल चलाए ही चीन को बरबाद कर डालेगे चीन के पास काली की कोई भी काट नहीं है इसलिए उसके प्रकौप से बचना चीन के लिए बिलकुल ऐसमभव है भारत ने अपने सिक्रेट वेपन को लेकर बेहदी गोपनीत्या बरती है बताया जाता है कि गलवान घाटी में काली भारी तबाई मचा सकता है चीन की किसी भी माकत का जबाब देने के लिए भारत की तैयारी लगबग पूरी हो चुकी है अब एक्सन के लिए हरी जंडी मिलने का इंट जा रहा है यानि 20 जवानों की साधत का बदला लेने की पठकता लिखी जा चुकी है खुद वाई उसे नदेक्स भदोरिया ने भी ऐलान कर दिया है कि सहीदों का बलिदान वर्त नहीं जाएगा इसका मतलब यह है कि चीन सूपर पावर बनने का जो ख्वाब पाले बैठा था उससे द्वस्त करने का खाका तैयार हो चुका है काली का नेतर खुलेगा तो फिर चीनी नहीं पाकिस्तान भी जलेगा इसी के साथ अनुमती दोस्तों जै जवान जै किसान जै हिंद बन नवात्रम